संकट का जब समय आता है, बले किसी परिवार पर आए, समाज में आए, देश में आए, विश्व में आए, तो परिवार के एक-एक सदस्य की परिक्षा की भी घड़ी वही होती है, ये बात सब पर लागो होती है, उस वक्त दोस्त की भी परिक्षा हो जाती है, दुश्मन की भी परिक्षा हो जाती है तमाम लोगों की परिक्षा हो जाती है आज वही एक घड़ी है संकट की घड़ी है पूरे विश्व में सब पर एक परिक्षा का दौर जिससे हम गुजर रहे हैं ऐसे में जब डॉनल्ड ट्रम्प आकर एक धंकी भरे लहजे में धंकी की बात करके भ हम उस धमकी से डर जाएं, तुरंट एक्सपोर्ट पर जो हमने बैन लगाया था, HCQ पर, हैड्रॉक्सी क्लोरोक्वीन पर, वो हम हटा देते हैं। परिक्षा की घड़ी में राजा, प्रजा सबकी परिक्षा हो रही है। लोगों ने भी उस परिक्षा को पास किया, इस देश के 130 करोड़ लोगों ने उस परिक्षा को पास किया, हर बात मानी, सरगार की मानी, विपक्ष की मानी, सबकी बात मानी। लेकिन ऐसे में जब दिखता है कि राजा डर जाते हैं, तो हम सब जो 130 करोड लोगों का देश है, उनके दिन पर क्या गुजरती हुए। ICMR ने भी इस बारे में बात रखी है कि ये एक प्रिवेंटिव ड्रग है, खास तौर पर जो हमारे हेल्थ प्रोफेशनल्स हैं, जो पैरामेडिकल स्टाफ है, डॉक्टर्स हैं, उनके पहले ही लेनी चाहिए। भारत अपनी जिम्मेदारी समझता है, हम उस संस्कृती के हैं, जह हम पुरे विश्व को अपना एक परिवार मादाए। हम विश्व समझताय के साथ खड़े हैं, इस मुकाबले से लड़ने को खड़े हैं, जो भी बन पड़ेगा भारत को करेगा, करता आया है। प्यार से कुछ मांग लिया जाए, तो हमारी तो संस्कृती ऐसी कि हम सब कुछ देने को तयार हैं। लेकिन धमकाक है।